Next type of evaluation is summative evaluation. Summative evaluation अब क्या होता है, जैसे हमारे सेमेस्टर सिस्टम होते हैं, अगर हम यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो वो हमारे सम्मेटिव इवेल्यूएशन का पार्ट हैं। साथ के साथ जैसे हमारे स्कूल के अंदर मिड टर्म एग्जामिनेशन होते हैं और हमारे मार्च में जो एग्जामिनेशन होते हैं फाइनल एग्जामिनेशन, वो हमारे सम्मेटिव इवेल्यूएशन का पार्ट होते हैं। यानी कि at the end of the course हम जो टेस्ट लेते हैं, जो एग्जामिनेशन हमारे हो रही हैं, वो सम्मेटिव इवेल्यूएशन कहलाते हैं। ये जजमेंटल इन नेचर है, ये हमारा जो इवेल्यूएशन है इसके अंदर जजमेंट पास की जाती है कि बच्चे ने एक्चुअल में उस कोर्स के दौरान क्या-क्या चीज़ों को सीखा है, किस तरीके की उसकी परफॉर्मेंस रही है, क्या उसने उस कोर्स के बारे में अच्छे से स्टडी किया है, क्या उसके एकेडमिक स्किल्स वगैरह डेवलप हुए हैं। इन सब चीज़ों के बारे में हम यहाँ पर बच्चों के बारे में पता लगाते हैं। जो भी हमने मतलब कि कोर्स पढ़ाया था, क्या बच्चे उसको अच्छी तरीके से कंप्लीट कर पाए हैं या नहीं कर पाए, इसके बारे में हमें ये जो इवेल्यूएशन है जानने में हेल्प करता है। तो सम्मेटिव इवेल्यूएशन के हमारे एग्जाम्पल क्या रहेंगे, mid term examination, final examination, semester system है तो semester first, second, third, fourth, fifth, six जितने भी हमारे सेमेस्टर हैं वो सारे सम्मेटिव इवेल्यूएशन का पार्ट रहेंगे। अगर हम फॉर्मेटिव इवेल्यूएशन की बात करें तो वहाँ पर हमारे जो यूनिट टेस्ट होते हैं कॉलेजेस में या फिर हमारे स्कूल्स के अंदर यूनिट टेस्ट होते हैं, वो हमारे फॉर्मेटिव इवेल्यूएशन का पार्ट होते हैं, जहाँ पर हमारी टाइम टू टाइम इंटरवल्स के गैप में हमारे क्या टेस्ट लिए जाते हैं ये पता करने के लिए कि बच्चे ने एक्चुअल में कितना लर्न किया। बट सम्मेटिव इवेल्यूएशन हमेशा at the end of the course होगा, यानी कि जैसे ही हमारा कोर्स कंप्लीट होगा तभी ये टेस्ट लिए जाएंगे।